नमस्कार, मैं हूं दिवांजलि मोइत्रा। आईपीएल दो हज़ार तेईस सीजन का सत्रहवां मैच धोनी की कप्तानी वाली चेन्नई सुपर किंग्स और संजू की राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला गया। राजस्थान ने यह मैच आखिरी ओवर में जैसे तैसे तीन रन से जीत लिया, लेकिन इसके बाद भी राजस्थान के कप्तान संजू को भारी जुर्माना भरना पड़ा। आईपीएल गवर्निंग काउंसिल ने संजू पर बारह लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया। धोनी की टीम को हराने के चक्कर में संजू ने आईपीएल का अहम नियम तोड़ दिया, जिसके चलते उन पर यह कार्रवाई की गई। इस मैच में CSK ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया और राजस्थान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए चेन्नई के सामने एक सौ पचहत्तर रनों का लक्ष्य रखा। लक्ष्य का पीछा करते हुए CSK की शुरुआत अच्छी नहीं रही, लेकिन इसके बाद धोनी और जडेजा की जोड़ी ने दमदार खेल दिखाते हुए मैच को आखिरी ओवर तक ले गए। CSK को जीत के लिए आखिरी ओवर में इक्कीस रनों की जरूरत थी, लेकिन CSK तीन रनों से ये मैच हार गई। इसके साथ ही Sanju Samson and company fielding के दौरान स्लो ओवर रेट का शिकार हो गई। मैदान पर रणनीति बनाने में राजस्थान ने इतना वक्त निकाल दिया कि वो निर्धारित समय में अपने बीस ओवर नहीं करा पाए, जिसका खामियाजा संजू सैमसन को भुगतना पड़ा। प्रत्येक टीम को अपने उन्नीस ओवर पिचासी मिनट के अंदर पूरे करने होते हैं। आईसीसी का नियम कहता है कि पिचासी मिनट तक अगर बीसवां ओवर शुरू नहीं होता तो फील्डिंग कर रही टीम स्लो ओवर रेट के लिए दोषी है। लिहाजा उन्हें आखिरी ओवर में पांच की जगह केवल चार फील्डर को ही तीस यार्ड के सर्कल के बाहर रखने की इजाजत दी जाएगी। इसके अलावा मैच फीस में कटौती का भी प्रावधान है। गलती दोहराने की स्थिति में एक मैच से बैन भी किया जा सकता है। राजस्थान के कप्तान संजू सैमसन लगातार दो मैचों में शून्य पर आउट हुए। हालांकि इसके बावजूद राजस्थान रॉयल्स की टीम अब तक खेले गए अपने चार में से तीन मैचों में जीत दर्ज कर चुकी है। संजू ने पहले मैच में अर्धशतक जड़ा था, दूसरे मुकाबले में भी उनके बैट से विस्फोटक पारी आई थी। इसके बाद अगले दो मुकाबलों में उनका बल्ला शांत हो गया।